It's me Anu and welcome to my YouTube channel which is Anu's all in one. तो गाइज़ आज आप लोग थंबनेल पे देख के आए होंगे कि आज मैं किस बारे में बात करना चाह रही करने जा रही हूँ। तो जी हाँ, आज मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि जब आप किसी family से जुड़ते हैं तो उसके आपको family से Judne से क्या फ़ायदे होते हैं और जब आप किसी family से एग्ज़िट हो जाते हैं तो आपके क्या-क्या loss होते हैं, क्या-क्या नुकसान होता है। क्योंकि मुझे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैं family से एग्ज़िट होऊंगा तो कहीं ये तो नहीं हो जाएगा, वो तो नहीं हो जाएगा। तो मैं आज आपको सारे कन्फ्यूज़न आपके क्लियर कर देना चाहती हूँ। तो इस वीडियो को कहीं भी स्किप मत करिएगा और पूरा एंड तक देखिएगा। तो गाइज़ हम शुरू करते हैं। अगर आप सबको family से तो जुड़ना आता ही होगा कि कैसे हम family से किसी family से ऐड होते हैं, और अगर नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में लिख के कमेंट बॉक्स में बताइएगा मुझे। अगर आपको नहीं आता है तो उस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगी कि family से कैसे ज्वाइन होते हैं और कैसे एग्जिट होते हैं। तो गाइज़ चलिए आज हम शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। तो आप बिना स्किप करें मेरा वीडियो पूरा एंड तक देखिए। तो गाइज़ जब हम किसी family से ज्वाइन होते हैं तो उसके पीछे हमारा शायद मोटिव होता है कि हमें बहुत ज़्यादा मतलब एक तो family से आप ज्वाइन होते हैं तो आपका एक टाइम बन जाता है कि आपका वहाँ पे अगर पार्टी रूम है वहाँ का तो आपको वहाँ के टास्क करने हैं, आपको इस टाइम पे जाना है, तो आपको कोई आपको लीड सिंगर दे बनाता है, कोई आपको एडमिन बनाता है, तो आपको तरह तरह की पोस्ट मिलती हैं वहाँ पे। तो वो वहाँ से लोग आपको पहचानने लगते हैं। उस रूम में आपका भी एक मेंबर बन जाते हैं, आप एडमिन हैं या लीड हैं उस पार्टी रूम में। और जिस family से आप जुड़े होते हैं वहाँ पर भी आपको कोई ना कोई मतलब एक अच्छा सा टाइटल मिल जाता है, तो जिससे आपकी पहचान बढ़ती है। और, और अगर आपने खुद की family क्रिएट की है तो उससे भी आपको फ़ायदा है कि आपकी family के मतलब आपकी खुद की family, आपका खुद का रूम है, तो आप जहाँ जितने लोग भी वहाँ पे सॉन्ग गाएंगे तो कुछ उसका जो गिफ्टिंग होगी तो कुछ उसका परसेंटेज आपको मिलता है। अगर आपके family से आप, आप खुद ओनर हैं तो आप किसी भी होस्ट को अगर आपके family से कोई ब्रॉड कर रहा है तो आप उसको रिकमेंड कर सकते हैं, वेरीफाइड ब्रॉडकास्टर के लिए रिकमेंड कर सकते हैं, और बहुत से फ़ायदे होते हैं। और अगर वेरीफाइड ब्रॉडकास्टर आपकी अच्छा, अच्छा मतलब रिस्पॉन्स करती है तो उसका भी, उसकी भी जो सैलरी उसको मिलती है उसका भी कुछ परसेंटेज आप लोगों को आपको मिल जाता है अगर आप एक पार्टी रूम के ओनर हो और उस family के हेड हो तो। तो गाइज़ अब क्या होता है, आपको ये छोटे-छोटे से फ़ायदे मिलते हैं। वहाँ पे आप किसी family से जुड़ के आप लाइव स्टार्ट करते हैं तो आपको वो वेरीफाइड ब्रॉडकास्टर या सुपीरियर ब्रॉडकास्टर का टैग दिलाने में मदद करते हैं family वाले। और अब यहाँ पे बात आती है कि मान लीजिए आपकी family वालों से नहीं पट रही, जैसे मुझे एक कमेंट आया था कि मेरी family वालों से पटती नहीं है, अब मैं उसको पार्टी रूम छोड़ना चाहता हूँ तो मेरा क्या नुकसान होगा। तो मैं गाइज़ आपको बता देना चाहती हूँ कि अगर जब तक आपके पास अगर वेरीफाइड ब्रॉडकास्टर या सुपीरियर ब्रॉडकास्टर का टैग आपके पास नहीं है तो आप ईज़िली उस family से अगर आपको पट नहीं रही है आपकी और आपको बिल्कुल मन नहीं है कि अब आप उस family के साथ कंटिन्यू करें, तो आप सिंपल उसको एग्ज़िट कर दीजिए। किसी भी मतलब मैं, मैं खुद कहती हूँ कि चाहे वो आपका मतलब घर का कोई भी कोई भी रिलेशनशिप में अगर आपकी बॉन्डिंग अच्छी नहीं बन रही है तो उसको वहीं पे छोड़ देना चाहिए, तो कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप चाहें तो तो आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है कि अगर आप family एग्ज़िट कर देंगे तो आपका कोई बहुत बड़ा लॉस हो जाना है। जी हाँ, लॉस उनका होता है जिनके पास वेरीफाइड ब्रॉडकास्टर का टैग होता है या फिर सुपीरियर ब्रॉडकास्टर का टैग होता है, क्योंकि जब भी वो एक family छोड़ करके दूसरी family में जाते हैं तो उनको फिर से वही टास्क करने होते हैं उस टैग को पाने के लिए। लेकिन अगर कोई family वाला अगर आपको ये धमकी दे रहा है या कुछ भी कह रहा है कि तुम मेरी family से चले जाओगे तो तुम्हें वेरीफाइड सिंगर का टैग कभी नहीं मिलेगा, तो ये बात भूल जाइए कि कोई family वाले आपको वेरीफाइड सिंगर का टैग दिलाने में कुछ भी मदद करते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है वेरीफाइड सिंगर का जो टैग है उसका मिलने का प्रोसेस पूरी तरह से चेंज हो चुका है। पूरी तरह से starmaker के जो टैलेंट स्काउट्स हैं ऑफिशियल रखे गए हैं वो ही आपको टैग दे सकते हैं। उसके अलावा रूम का ओनर आपको किसी भी तरीके से रिकमेंड नहीं कर सकता है, भले ही वो आपको दिखाए कि देखो यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ से हम टैग के लिए रिकमेंड करते हैं तो आप वेरीफाइड सिंगर बन जाओगे, लेकिन ये सब बातें मिथ्या हैं, क्योंकि वहाँ से आपको पार्टी रूम से आप कोई भी तरह का किसी भी तरीके का रिकमेंडेशन वो नहीं होता है। मतलब कोई किसी भी तरीके का आप रिकमेंडेशन दे दोगे वेरीफाइड सिंगर के लिए या कि किसी भी आपके गाने के लिए या कि आपका गाना ट्रेंडिंग पर, मतलब किसी भी तरीके का कोई भी रिकमेंडेशन जो आपका होता है वो मान्य नहीं होता है। अब जो भी रिकमेंड करते हैं या जो भी आपको वेरीफाइड सिंगर का टैग मिलता है वो सब ऑफिशियल के ही थ्रू मिलता है, अदरवाइज़ आपको टैग नहीं मिलेगा। ये बात आप ध्यान, अगर आपको कोई ये बोल रहा है कि आप मेरी family अगर तुमने छोड़ दी तो मैं तुम्हें वेरीफाइड का सिंगर का टैग कभी नहीं मिल पाएगा, ये ब्ला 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 अगर बोला है तो आप बिल्कुल मत डरो। आपके वेरीफाइड सिंगर के टैग पे कोई आँच नहीं आनी, क्योंकि वो आपको खुद अपनी मेहनत से मिलना। जो प्रोसेस है मैंने आपको बता दिया है, ये ऊपर जो है आई बटन पे भी लिख के आ रहा है कि वेरीफाइड, ये जो आई बटन आएगा यहाँ पे मेरे वीडियो के अंत में आई बटन आएगा, उसमें आप देख सकते हैं कि क्या प्रोसेस होता है, आपको क्या करना होता है। तो वही प्रोसेस करना है वेरीफाइड सिंगर बनने के लिए, उसके अलावा कोई दूसरा रास्ता है ही नहीं। और मैं यहाँ कोई भी फेक बात नहीं बताती हूँ, आपको ये मालूम है कि जेन्युइन इन्फॉर्मेशन लेके आती हूँ, जिस तरह से मुझे वेरीफाइड सिंगर का टैग मिला है। और गाइज़ आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिसका मैं जवाब देना चाहती हूँ, लेकिन वीडियो बड़ा हो जाता है इसे मैं दे नहीं पाती हूँ। तो कमिंग संडे में आपको आपके सारे सवालों को मैं जवाब दे दूँगी कि जो लोग मुझसे ऐसा बोलते हैं कि अरे मैम वो ऑफिशियल नहीं देखते हैं, कुछ नहीं होता ये सब करने से, अरे कैसे नहीं होता है, मैंने खुद वैसे ही टैग पाया है। तो आप लोग कोशिश करने से कोई कैसे हार सकता है। मुझे भी मुझे भी एक दो महीने तक किसी ने किसी ने नज़र भी नहीं डाली थी, लेकिन फिर मैंने अपने एफर्ट्स लगाए कि मुझे ऑफिशियल तक कैसे पहुंचना है, कैसे उनसे आमने सामने बात करनी है, तो वो आपको एफर्ट्स लगाने हैं। मैंने रास्ता बता दिया, एफर्ट्स आपको लगाने हैं। खैर वो टॉपिक से मैं अलग हो रही हूँ, उसके लिए हम एक संडे को एक अपना वीडियो पोस्ट करेंगे जिसमें आपके सवाल और मेरे जवाब होंगे, तो उस सेक्शन में मैं, उस वीडियो में मैं आपको सारे जवाब दे दूँगी। तो गाइज़ मैंने आपको बताया कि family से अगर आप family के ओनली मेंबर हैं बट कोई भी आपके पास टैग नहीं है, सुपीरियर ब्रॉडकास्टर का टैग या वेरीफाइड ब्रॉडकास्टर का टैग नहीं है, तो आप इजीली family से एग्जिट हो जाइए अगर आपकी नहीं बन रही है। अगर आपके पास वेरीफाइड सिंगर का टैग है और तब भी आप किसी family से एग्जिट होना चाहते हैं तो बे बिंदास एग्जिट होइए, क्योंकि family वेरीफाइड सिंगर का टैग जो है वो आपका किसी भी family को छोड़ने पे वो टैग नहीं जाएगा। अगर आप दूसरे में भी ज्वाइन हो जाएंगे तो वेरीफाइड सिंगर का टैग आपका हमेशा रहेगा। बस आपको करना क्या है, हर मंथ चार चार वीडियो या मतलब पोस्ट करने हैं, कुछ ना कुछ पोस्ट करना है। अगर आप इनएक्टिव रहेंगे तो आपका टैग चला जाएगा। बस एक वही रीज़न है कि आपका वेरीफाइड सिंगर का टैग जाता है, अदरवाइज़ कोई रीज़न नहीं है। तो आप बेझिझक होके, हाँ, अगर आप वेरीफाइड एक ब्रॉडकास्टर हैं, आपके पास पर्पल भी टैग है और आपके पास सुपीरियर ब्रॉडकास्टर उसका टैग है, तो आप बिल्कुल भी family मत एग्जिट करिएगा, क्योंकि आपकी जो पुरानी family से एग्जिट होंगे, आप किसी भी नई family से जुड़ेंगे तो आपको फिर से ए बी सी डी पढ़ना पड़ेगा और आपको मतलब फिर से वही सब प्रोसेस करने पड़ेंगे कि आपको पर्पल भी टैग कैसे मिलेगा। तो गाइज hope so कि आपकी जो भ्रम होंगे कि अगर मैं पार्टी रूम छोड़ दूँ, मेरी पट्टी नहीं खाती है मेरे ओनर से, मैं पार्टी रूम छोड़ दूँ तो क्या हो जाएगा, तो इस बात को लेकर के इस बात को लेकर के आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। आप आराम से आप family एग्जिट कर सकते हैं अगर आप वेरीफाइड ब्रॉडकास्टर या सुपीरियर ब्रॉडकास्टर का टैग आपके पास नहीं है तो। उसके अलावा कोई नुकसान आपका नहीं होना है, बस उस जगह पे होना है कि आपका टैग चला जाएगा, नई family से जुड़ेंगे तो आपको फिर से सारे काम करने पड़ेंगे, टर्म्स एंड कंडीशन फॉलो करने पड़ेंगे। अदरवाइज़ आपकी पटरी नहीं खाती है तो आप खुद का पार्टी रूम बनाइए, खुद की family बनाइए और वहाँ पे जाके इंजॉय करिए और family अपनी खुद की बनाइए और खुद की family के आप मतलब ओनर बनिए, कैप्टन बनिए, बॉस बनाइए, जितने भी आप आप खुद से अपने टैग दीजिए लोगों को, अपनी family बनाइए। तो बिल्कुल मत डरिए। कोई अगर आपको ये बोलता है कि वेरीफाइड सिंगर का टैग चला जाएगा अगर आप मेरी family एग्जिट करोगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। तो hope so कि आपका डर निकल गया होगा मेरे इस वीडियो से। और चलिए इसी इसी ये मतलब इसी खुशी के साथ कि आपका डर निकल गया, मैं अपना वीडियो एंड करती हूँ। और चलिए bye, take care, stay safe, stay home, bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।